हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Tim Ratan में। फ्रेंड, अगर आप shorts video बनाते हैं और अपने यूट्यूब चैनल पे shorts video अपलोड करते हैं तो अगर आप अपने shorts video में category select करेंगे तो आपके shorts video का रीच बढ़ जाएगा, जिससे कि आपके shorts video पे ज़्यादा व्यूज भी आएंगे। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि shorts video में category कैसे select करते हैं और आपको अपने shorts video में कौन से category को select करना चाहिए। तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में अपने वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे के साइड कंटेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर ऊपर के साइड आपको shorts वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके यूट्यूब चैनल में जितने भी shorts video अपलोड होंगे वे सभी shorts video आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो आपको जिस भी shorts video में category select करना है उस shorts video के सामने यहाँ पर इस थ्री डॉट वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एडिट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे के साइड मोर ऑप्शन वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे के साइड आ जाना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है category का। आपको category के सामने यहाँ पर इस प्लस वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर बहुत सारी category आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आप जिस तरीके का shorts video बनाते हैं उसी से रिलेटेड यहाँ पर आप category को select करेंगे। जैसे कि एग्जांपल के लिए आप कॉमेडी shorts video बनाते हैं तो आप कॉमेडी select कर लेंगे। एजुकेशन से रिलेटेड shorts video बनाते हैं तो एजुकेशन select कर लेंगे। गेमिंग से रिलेटेड shorts video बनाते हैं तो गेमिंग select कर लेंगे। ब्लॉग से रिलेटेड shorts video बनाते हैं तो पीपल एंड ब्लॉग वाले ऑप्शन को यहाँ से select कर लेंगे। तो यहाँ पर आप जिस तरीके का shorts video बनाते हैं उसी से रिलेटेड यहाँ पर आप category को select कर लेंगे। तो चलिए हम एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर कॉमेडी को select कर लेते हैं। इसके बाद अब यहाँ पर आपको ऊपर के साइड इस बैक वाले एरो पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर के साइड सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके shorts video में category select हो जाता है। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप अपने किसी भी shorts video में category को select कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आज का ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने फ्रेंड एंड फैमिली में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।